हेलो दोस्तो विकम बैसे झाल आज मैं आइसे बारे में इसके बारे में शाहिद है आपको बताव का चलो फिर बिना इंत्र में टायांग। स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो तो चलो बात करते हैं नंबर वन के बारे में नाइन के बारे में एक यह कि 9 एक एकलोता ऐसा नंबर है जिसको अगर आप किसी से multiply करेंगे तो जो नंबर आएगा उसके digits का sum हमेशा 9 ही होगा चो देखते कैसे अगर मैं 27 को 9 से multiply करता हूं तो क्या हैगा आपका आपका अंसर आएगा 243 अगर मैं 243 का sum कर दूं 246 और 6 और 3 9 देखा आपने इसका 9 अगर चलो एक और देखते हैं 35 into 9 क्या हैगा आपका 315 फिर से 3159 ही होता है राइट चलो एक ट्राइब करते हैं 223 into 9 क्या है आपका 2007 राइट टू और सेवन फिर से वही नाइज तो यह था 9 के बारे में पहला पर चलो अब बात करते हैं 9 के बारे में दूसरे फैक्ट की राइट यह नाइन के बारे में अगर में 9 को किसी numbers में plus कर दूं तो आपका answer आएगा और जुन नमबर आपने plus किया दोनों का sum भी same ही पिटो देखने कैसे अगर में 9 में 17 प्लस कर दूं तो क्या आपका answer आएगा 26 6 तो फेक्ट यह है कि जो आपने प्लस किया और जो आपका आंसर आया उन दोनों के डिजिट कसम एक जैसा ही आएगा जैसे कि 1 और 7 8 और 2 और 6 8 चलो एक और देखते हैं आप में प्लस करता हूं 9 9 प्लस 35 क्या आपका आपका आंसर आएगा 44 राइट इन दोनों को प्लस करें और इन दोनों को क्या आपका 3 और 5 8 और 4 और 4 फिर से वही 8 चलो एक और देखते हैं अब मैं करता हूं 9 प्लस 86 क्या है आपका 95 ना 8 और 6 14 9 और 5 14 राइट तो यह था 9 के बारे में दूसरा अमेजिंग चलो बात करते हैं तिसरे बारे में 9 के बारे में यह है कि अगर कोई नंबर उसके डिजिट का सम 9 से डिवाइड हो जाता है तो वह नंबर भी उस नंबर से अगर मैं कोई नंबर सब्सक्राइब लिखता हूं तो इसके नंबर का सम करता हूं क्या आएगा आपका टू-टू-फौर-फौर-फौर-एट-वन-9 यानि कि यह नंबर जो है 9 का डिविजिबल है 9 से डिविजिबल है ऐसी अगर आप से कोई पूछता है कि एसा कोई नंबर लिखेंगे जिनका सम नाइन ही आए मैं ट्राइब करता हूं थी फौर और फाइब लिख दें मैंने राइट क्या आगया आपका थी फौर फाइब तो यह नंबर आपका नाइन से डिवाइड हो जाएगा तो यह था नाइन के बारे में थर्ड फैक्ट चलो बात करत है नाइन के बारे में फंट काथर नाइन के बारे में यवी यह है कि सम देखते है तो वह हमेशा नाइन से डिवश्बल होता है देखते हैं कि अगर मैं बात करूँ ट्राइंगल की गीं वा testa isles का अधर ट्राइवल हो जाएगा अगर बात करो रेक्टांगल की वाet jewelry यह 9 कडिवैल है अगर बात करो पॉप थे पाइड को महते हैं वोसकी बात करूं हमें तो क्या थे का आपका 540 一ज आप इंटिरियर एंगल निकालेगा एन माइनस टू इंटू 180 जहां एन जो होता आपका साइड्स कितनी साइड्स आपके ठीक है तो यह फैक्ट है कि किसी भी शेप के इंटिरियर एंगल का सम हमेशा नाइन से डिविजिबल होगा राइट अब बात करते हैं फिफ्ट फैक्ट की यह नाइन के बारे में कि अब अगर आपको एक नंबर लिख देते हैं राइट में एक नंबर दिखाता हूं एक्जाम्बल से थी फोर सिक्स एंड टू राइट अब अगर मैं इस से एक लाजस्ट और एक स्मॉलेस नंबर बनाऊं और दोनों का आपस में सब्ट्राइक कर तो जो नंबर आएगा वह हमेशा नाइन का डिविजिबल होगा ट्राइक करते हैं कैसे पहले में बड़ा लिखता हूं इससे क्या आपका इससे एक छोटा नंबर लिखता हूं क्या आपका टू फोर 3 6 sorry 2 3 4 6 अब मैं इसको सब्ट्राइक करता हूं क्या आपका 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 यहां 6 आएगा यहां 8 आएगा यहां 0 और यहां पर आपका 4 राइट अब यह हमेशा क्या होगा 9 से डिवाइड हो जाएगा यहां हम ट्राइगरते हैं जब हमने पहले फेक्ट सुना कि इसका सम जो होना चाहिए वह नाइन से हमेशा डिवाइड होना चाहिए तो मैं इसका जो नंबर आया को सम करके देता हूं क्या एट सोरी 408 12 और 618 यानिके 18 जो होता है वह नाइन से डिवा हो जाएगा बात करते हैं नाइन के बारे में यह भी है कि अगर आप जीरो से लेकर नाइन तक सारे नंबर प्लस कर दें तो जो नंबर आएगा आपका 45 वह भी नाइन से डिवाइड होता है तो यह था नाइन के बारे में 6 पैक्ट चलो बात करते हैं नाइन के बारे में 7 फ चलो बात करते हैं 9 के बारे में 8 फैक्ट कि यह भी कि आपने जब कैल्कुलेटर देखा होगा कैल्कुलेटर या कोई भी कीबोर्ड जिसमें सिर्ज लिखी होती तो उसमें पहली रो का नंबर आपका होता है 789 अगर दोनों को प्लस करो तो क्या आएगा आपका 24 राइट दू क्या होता है आपका 6 आप देखे 24 15 और उद्फेर्ण कितने का है तीनों में 99 का ही डिफ्रेंट है तो यह था 9 के बारे में 8 फैक्ट अब बात करते हैं 9 के बारे में 9 फैक्ट के बारे में राइट तो जैसे कि आप जानते कि एक गंटे में 15 डिगरी रोटेट करता राइट पंधरा दिग्री रोटेट करता है एक घंटे में और अर्थ 24 आवर्स में पूरा चक्कर कम्प्रीट करता है तो 24 और 15 जो डिग्री है उसमें डिफेरेंस कितना है और जैसे कि आप जानते हैं कि वह 24 घंटे में 360 घूम जाता है और रोटेट कर लेता है और 360 भी 9 का डिविजिबल है आई होप आपको यह फेक्ट पसंद आएंगे आप मुझे कमेंट बॉक में लिक्के बताएं कि आपको इन में से कौन से फेक्ट सबसे जादा पसंद आया अगर आपको वीडियो अची लगी है तो आप मेरी वीडियो को लाइक कर दीजिए अपने दुस्तों को साथ शेयर करना ना भूले और मेरे चैनल को साथ में सब्क्राइब भी कर लिजिए तो चलो फिर मिलते हैं नए किसी फेक्ट के साथ तब तक के लिए सीखते रहें जय भारत